हेलो फ्रेंड्स, आज मैं मठरी बनाने जा रही हूँ। तो उसके लिए हमें जो सामग्री चाहिए वो है, यहाँ पर मैंने 250 ग्राम्स जो कि one bowl all purpose flour है, जिसे हम मैदा भी बोलते हैं, उसको लेंगे। और इसमें हम लगभग दो बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल ऐड करके इसका मोयन बना लेंगे। मोयन बनाने के लिए हम अपने दोनों हाथों के पाम पर इस मैदा को रखते हैं और उसे अच्छी तरह से रब करते हैं, जिससे ऑयल इस मैदे में बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है और ये आटा बहुत ही सॉफ्ट बन जाता है। फ्रेंड्स, मोयन इसलिए किया जाता है ताकि ये जो मठरी हम बनाएँगे वो बहुत ही खस्ता यानी कि बहुत ही अच्छा सॉफ्ट और क्रिस्पी बने। मैदे को हमने लगभग सात से आठ मिनट तक मोयन किया है, जिसमें आप देख सकते हैं कि सारा आटा एक जगह यानी कि मैदा एक जगह अच्छे से इकट्ठा हो जा रहा है, एक बॉल जैसा ये बन जा रहा है। तो मोयन हमें इतनी देर तक करना है। मठरी बनाने में मोयन जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप होता है। मोयन के बाद अब इस मैदे में हम स्वादानुसार नमक ऐड करेंगे और साथ ही एक बड़ा चम्मच मंगरेल, जिसे कि हम कलौंजी भी बोलते हैं, उसे ऐड करके मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम पानी की हेल्प से गूँथ लेंगे। पानी हमें इसमें इकट्ठा नहीं डालना है, बल्कि थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएँगे और आटे को गूँथते जाएँगे।
यहाँ मैदा आप देख सकते हैं, बहुत अच्छी तरह से गुथ गया है। तो इसका जो मठरी का ये जो डो है, ये ना ही बहुत सॉफ्ट रहे और ना ही हार्ड रहे। इसका डो हमें मीडियम सॉफ्ट रखना होता है, जिससे मठरी अच्छे से बनती है। अब इस डो को हम लगभग 20 मिनट्स के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। 20 मिनट्स हो गए हैं, अब हम डो को ओपन करके थोड़ा सा मसल लेंगे। अब इस डो से हम दो बॉल्स बना लेंगे। आप चाहें तो बॉल्स के साइज़ थोड़े बड़े या छोटे अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अब इसको हम सूखे मैदे की हेल्प से रोल कर लेंगे। मठरियाँ बहुत पतली नहीं बनाई जाती, बल्कि थोड़ी थिक रहती हैं। तो इसलिए ये जो हम रोल कर रहे हैं, इस पूरी को बहुत पतला नहीं बेलना है, बल्कि लगभग वन सेंटीमीटर की थिकनेस हमें इसमें रखनी है। ये देखिए, ये बहुत अच्छे से रोल हो गया है। तो अब एक नाइफ़ की हेल्प से हम इसे डायमंड शेप में कट कर लेंगे। आप चाहें तो शेप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो शेप में बनाई है, एक सर्कल शेप है और दूसरा जो है ये डायमंड शेप है। शेप्स की डिज़ाइन कट करने के लिए आप नाइफ़ के अलावा कटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और सर्कल शेप के लिए आप किसी छोटे कैप का यूज़ कर सकते हैं। अब हम इन मठरी के पीसेस को अच्छी तरह से संभाल कर एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हमें इन मठरियों को फ्राई करना है तो उसके लिए हम एक कढ़ाई गरम करेंगे और उसमें लगभग हाफ लीटर तक कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे। आप चाहें तो कुकिंग ऑयल की जगह पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके ऊपर है कि आप मठरियों को घी में बनाना चाहेंगे या फिर तेल में। मठरी को हमें डीप फ्राई करना है तो उसके लिए ज़रूरी नहीं कि आप हाफ लीटर ही ऑयल लें, इतना लीजिए कि मठरी अच्छी तरह से डिप होके फ्राई हो जाए। अब हम चेक कर लेंगे कि तेल अच्छे से पक गया है, फ्राई करने लायक या नहीं। तो उसके लिए हमने यहाँ पर मठरी का एक पीस डाल दिया है। मठरी देखिए फ्लोट करने लग गई, तो इसका मतलब ये है कि तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब हम इसमें थोड़ी-थोड़ी मठरी डालकर फ्राई कर लेंगे। मठरियों को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है।
मठरियों को उलट पलट करके दोनों साइड से पकाना है, ये आप देख सकते हैं। मठरी बहुत अच्छे से पक चुकी है। तो अब हम इसे एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल टिश्यू पर रह जाए और मठरी हमारी साफ़ सुथरी निकल आए। इसी तरह से हम बाकी की बची हुई मठरियों को भी फ्राई कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, उसी तरह से हमने ये सर्कल शेप वाली मठरी भी रेडी कर ली है। आप चाहे तो दोनों में से कोई भी शेप यूज़ कर सकते हैं। हमारी सारी मठरी बनकर तैयार हो गई है। मेरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।